तो उसके लिए मैंने आपके लिए एक हंटर लेके आया था, अब मैं लेके आया हूँ आपके लिए एक पेन, पेन के अंदर चाकू, देखिए अपनी बेन, बेटी, किसी को भी अराम से इसकुल जाए, कोलेज जाओ, कहीं भी जाओ, घूमने फिरने जाओ, पेन का काम भी करेगा ये देखो उपर से आया पेन, लिखने का काम करेगा, पेन अंदर बापिस जाएगा, और यहां से ये चाकू लिख लेगा तो ये अपनी बेन बेटी की पूरी सुरक्षा कर सकता है, अगर एक बेन अपनी बेनों को दो, रक्षा बंदन की टाइम दो, ऐसे ही गिप्ट देदो यार, बहत प्यारा फीस है, और आपके लिए लेके आया हूँ, ये देखिए, सागवान की लकडी के अंदर बनावा टे है इसकी, क्या श्यांदाल लुके इसका यार, देखिए, नमबर वन पीस, आप मंगवाईए, हम भेजेंगे आपके घर तक, तो ना टेंशन करें, सिरफ मेरा मुवाइल नमबर पे फोन करें, आगर दिखाता हूँ, आपको कीरिंग, छोटा सा है, सुन्दर है यार, ये दे देखिए, अपने बच्चों को दो, दार वगेरा कुछ भी नहीं है, कुछ नहीं कटता है, वापिस फोल्ड हो जाता है, ये है कीरिंग, ये है हडखिता, अपनी बेन बेटी की जब साधिया होती है, तो इसको कहते है हडखिता, ये है सिपारी काटने का हडखिता होता है, ये देखिए, ये राजिस्तानी बनावट के अंदर है, मोर, और पीतल का बनावट के अंदर है, टोटल, सुन्दर, नंबर वन, और आप देखिए, एक नया और पीस, सब से छोटा, अपने बच्चे अगर रात को चमकते हो, नींद के अंदर, तो उनके तक्ये के नीचे र देगा, और आपके बच्चे कभी भी चमकेंगे नहीं, चोटा सा पीस है, तक्ये के नीचे रखें, साथ रखें, कोई से भी चोराएबे, अगर आपका पेर पढ़ता है, कुछ होता है, तो इससे आपको कुछ भी खत्रा नहीं है, और अब आपके लिए लेके आयों, ये द पूरा है, ये मेटल के अंदर, ये लगता प्लास्टिका है, लेकिन है मेटल का, इसके अंदर देखें, साथ डिजाइन, अलग-अलग डिजाइन है, ये देखिए, कोई भूत की खूबडी आए हैं, और ये देखिया आप, इगल, इसको ऐसे पेनो, ये होगया तैयार, और आप आपको दिखाने वाला हूँ, ये देशी पंज, और आप देखिए, ये नाइफ, फल फुरूट काटे, सबजी काटो, और आप देखिए, ये बड़ी वाली तलवार है, अगर आपको दीवार पे सजानी है, आपके कोई होटल है, तो मावी आप सजा सकते हो, डाइन रूम में सजा सकते हो, क्या जला जवाब इसकी बनावट है, इसके मैंने पहले भी एक वीडियो बना चुका हूँ, जिसका नाम है अदित्य इंडिकराफ तुशकर, तो उसमें भी मैं इसके तलवार के बारे में आपको बता चुका हूँ, लेकिन इस तलवार को आप देखिए गोर से टर्बो निउस के, इसके साथ ये सिल्ड फिरी है, आप देख रहे हैं, आप टर्बो निउस पे, आप ने इतने सारे पंच चीजे देखी, पंच देखें, लेकिन आपको एक अच्छा पंच दिखाता हूँ, जो अभी आया है, लेटेस्ट, इसको बोलते है, कुलाडी पंच, इसको यहां से ग्रिप पे, पूरा पेनो, सूपर पीस, यह पूरा फिट बेट जाता है, अभी मैंने यह ग्लिप्स मेना हुआ है, इसलिए अभी मेरे उगलियों पे नहीं आ रहा है, वाकि आपके पूरा फिट बेट एक रहा है, अब आप देखिए, जो अपने बड़े पुर्जुग हैं, अपने बेन बेटिया हैं, अपने भाई हैं, आप घर पे कभी अकेले रहते हों, तो उसके सुरक्षा के लिए एक है चीज बढ़िया, इसको कहते हैं गुप्ती, छोटा सा पीस है, मौनिंग बोग पे डंड़े की जैसे काम आएगा, आपके डंड़ा यह है यह, देखिए, पुरा इश्टील का है, इसको आप डबल भी कर सकते हो, गुमिये, फिर ये, कोई किसी को परिशानी नहीं, इस पे धार नहीं है, बिना धार का है, अपनी शेफ्टी करेगा चोर उठाई गिरों से, अगर रात को कोई चोर उठाई गर आजाए, तो आप इसको लेके अपना साथ घुम सकते हो, आता फ्रेंड, अब देखी, अगर आप कहीं पर खेत पर रेते हो, रात को अगर कोई चोखिदारी करते हो, तो उसके लिए एक लेकाए हो आइटम, यह है एर पिश्टोल, छोटा है, सेफ्टी का गाम करता है, इसमें चाओ तो आप मुंग के हरे वाले दाने आते हैं, दाल सकते हो, यह चोखिदार को दो, अपने खेत में अगर रात को रेते हो, तो कोई रोजड़ा, गाय वगेरा आती है, उनको भगाने के कामे भी आएगा, नम्मर वन पीश, और यह है, मेटिल हैंडिल में, जो मैंने आपको पहले किसी भी चैनल पर नहीं दिखाया था, ना आपको अदित्ते हैंडिकराट पुशकर में दिखाया, ना आपको घुमककर जरनी में दिखाया, अब मैं आपको दिखाने वाला हूँ यह टर्बो नीउस पर, तो देखिए, इसका यह बनावटे सर्फ बहुत बड़िया, एक नमबर चीज है, देखिए, पूरा इस्टील का हैंडिल है, और इसी के साथ जोइंट है यह, सेकेंड, देखिए, ग्रीन हैंडिल, क्या लाजवाब इसकी बनावटे हैं, आप कहीं पर भी जैसे जंगल वगेरा में कहीं घुमना चाते हो, घर में रखना चाते हो, देखिए, एक बात और यह, इस पर किसी पर भी धार नहीं है, यह है बिना धार का सोपीस आइटम, कोई भी आइटम मेरी दुकान पर धार धार नहीं मिलता है, सब बिना धार का मिलता है, पोईट भी खतम करके रखते हैं हम, यह है शिल्ड राजपूतानाज सिल्ड इसको अपने घर पे लगाई और अपना कैसा भी मकान हो उसको महराजाल लुक दीजिए महराजाल लुक के लिए एक छोटा सिल्ड है यह बड़ा सिल्ड है और यह आपने देखी होगी यह है ड्रेगन तलवार अब मैं आपको दिखाता हूँ अब मैं आपको देखाता हूँ अब मैं आपको देखाता हूँ